Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं एक जॉर्जेट साड़ी का रीयूज़ आइडिया शेयर करने वाली हूँ। इसको मैं बनाने के लिए ये वाली लेस और कॉटन का लाइनिंग लिया था। तो साड़ी आप देख सकते हो, ये पूरी प्रिंटेड साड़ी है और सेम प्रिंट में है, कहीं पर भी बॉर्डर ऊपर नीचे बिल्कुल नहीं है। सिर्फ पल्लू वाला पोर्शन जो है उतना सा ही प्रिंट अलग है। आप देख सकते हो ये वाला पल्लू पोर्शन है। फ्रेंड्स, इस तरह की साड़ी Reuse IdeasA मैं अपने चैनल पे शेयर करती रहती हूँ और पहले भी मैंने बहुत से आइडिया शेयर किए हुए हैं। अगर आपको इस तरह का कंटेंट पसंद है तो आप मेरे चैनल पे जाके एक बार विज़िट करें। आपको वीडियोस अच्छी लगी तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें आगे और भी ऐसे वीडियोस देखने के लिए। ये वाला वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले इसमें से मैं जो है दुपट्टा निकालूंगी। तो इसकी लेंथ जो है, आप कोई भी अपना पुराना दुपट्टा जो है इसको साड़ी को लगाते हुए उसका लेंथ चेक करेंगे और उसी के अकॉर्डिंग आप कट कर सकते हो, या फिर आप 40 इंचेस की दो बार यहाँ पर मेजर करते हुए ऊपर आप 10 इंच तक एक्स्ट्रा लेते हुए इसको भी कट कर सकते हो। यहाँ पर मैंने दुपट्टे के लिए फैब्रिक को कट कर लिया है और इस साइड को भी मैं पीको करते हुए इसको भी फिनिशिंग के साथ रेडी कर लूँगी। अब ये बचे हुए फैब्रिक को फोल्ड करेंगे। ये मैंने सीधा कर लिया फैब्रिक को और इसको कुछ इस तरह फोल्ड करूँगी। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने फोल्ड कर लिया है। सबसे पहले अपर पोर्शन का जो लेंथ है उसको मार्क करेंगे। मैंने यहाँ पर रेडी 16 इंच बनानी है तो मैं यहाँ पर 17 इंच मार्क करूँगी। अब ऊपर की तरफ शोल्डर मार्क करेंगे। शोल्डर मैंने यहाँ पर 7 इंच लिया है और वहीं से आर्म होल को भी मार्किंग कर लेंगे। इसको भी मैंने 7 इंच लिया है और उस लाइन को थोड़ा सा आगे की तरफ इस तरह हम मार्क कर लेंगे और 1.5 इंच की मार्किंग करते हुए यहाँ पर बैक आर्म होल का शेप देंगे, क्योंकि हमने ये बैक आर्म होल के लिए बनाया है बैक साइड का पोर्शन, तो उसके लिए यहाँ पर 1.5 इंच का हम मार्क करेंगे। अब यहाँ पर चेस्ट का फोर्थ पार्ट ले लिया है और 2 इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लिया था मैंने, और यहाँ पर वेस्ट लाइन का फोर्थ पार्ट लेंगे और 2 इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे और अब इन पॉइंट्स को जो है सीधा कर लेंगे। कट करने से पहले इस फैब्रिक को अच्छे से पिनअप करूँगी।
फिर इसको कट करेंगे। क्योंकि ये मैंने बैक साइड का पोर्शन कट किया है तो नीचे की तरफ फ्रंट का मैंने मार्क कर लिया है सेम वैसे ही जैसे ऊपर का था। सिर्फ यहाँ पर नेक की मार्किंग करूँगी अलग से। ये देखिए मैंने यहाँ पर थ्री इंच का विड्थ लिया था और ट्वेल्व इंच मैंने लंबाई लिया है। ट्वेल्व इंच की मार्किंग करते हुए यहाँ पर वी शेप का मार्क करूँगी। थोड़ा सा नीचे जब आएंगे तो वो गोलाई का शेप देंगे वहाँ पे। ये देखिए कुछ इस तरह। फ्रंट के लिए वन इंच का आर्म होल मैंने लिया था, बस बाकी सब मेजरमेंट जो है सेम है। शोल्डर डाउन मैंने अभी नहीं किया है दोनों पोर्शंस में, इसको मैं बाद में कर लूँगी जब नेक जो है रेडी होगा तब। अब इसको कट कर लेंगे। इसी के अकॉर्डिंग मैंने लाइनिंग को भी कट किया है फ्रेंड्स, बैक साइड का भी और फ्रंट का। तो ये मैंने फ्रंट का पोर्शन कट करके अलग कर लिया है। अब ये बचे हुए फैब्रिक को मैं स्लीव्स भी कट कर लूँगी बाद में। तो ये देखिए ये नेक कुछ इस तरह आया है। अब लाइनिंग के ऊपर इसको मैं अच्छे से पेस्ट कर लूँगी। ये देखिए मैंने फैब्रिक ग्लू से चारों तरफ से अच्छे से पेस्ट कर लिया है। अब नेक की डिज़ाइनिंग के लिए मैंने यहाँ पर पेस्टिंग पेपर को फोल्ड कर लिया। आप चाहे तो इसी नेक को जो हमने फैब्रिक के ऊपर कट किया था, जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ, उसी तरह कर सकते हो, या फिर जैसे हमने फैब्रिक के ऊपर मार्किंग किया था उसी के अकॉर्डिंग पेस्टिंग पेपर पे भी मार्क करते हुए कट कर सकते हो। मैंने यहाँ पर लाइनिंग को पूरा ले लिया है क्योंकि जब पेस्टिंग पेपर लगाएंगे तो ये सामने ओपन रहेगा तो फिर यहाँ पर लाइनिंग होगा तो बहुत अच्छे से ये फिनिशिंग आएगी, इसीलिए लाइनिंग को मैंने ऊपर पूरा रखा है। तो ये देखिए इसी के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर मार्किंग कर लिया। एक बार चेक करूँगी कि एग्जैक्ट आया है या नहीं, तो एकदम सही है। तो उसके साइड से भी मैं एक से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लूँगी। ये देखिए कुछ इस तरह। अब मेन जो नेक हमें बनानी है उसका हम मेजरमेंट लेंगे। तो विड्थ तो सेम रहेगा फ्रेंड्स यहाँ पर। अब लेंथ जो है सेवन इंच का मैं लूँगी। अब यहाँ पर प्रॉपर वी शेप का एक मार्क करेंगे। अब इसको कट कर लेंगे। तो पेस्टिंग पेपर को अच्छे से पिनअप करते हुए इसको कट कर लेंगे।
इन नेक का पैटर्न जो है कुछ इस तरह दिखेगा। तो मेन फैब्रिक को मैंने इस तरह ले लिया है। अब उसको जो है पेस्टिंग पेपर को कुछ इस तरह हम यहाँ पर गले का डिज़ाइन बनाएंगे। तो उसके लिए इस पेस्टिंग पेपर को एक सैंतून का फैब्रिक मेरे पास है जो ट्राउज़र के लिए मैंने यूज़ किया था, तो उसी को इसके ऊपर पेस्ट कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने पेस्ट करते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लिया। अब साइड से भी इसको स्टिच कर लूँगी। अब मेन फैब्रिक को उल्टा रखेंगे और इस पेस्टिंग पेपर का फैब्रिक को भी उल्टा रखते हुए सिर्फ यहाँ पर स्टिच करेंगे। तो मैंने यहाँ पर स्टिच कर लिया है। अब इसको कट करते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक को कुछ कट्स लगाएंगे। अब इसको जो है अंदर की तरफ मतलब फ्रंट के तरफ इसको घुमा लेंगे। ये देखिए जब हम घुमाएंगे तो ये पेस्टिंग पेपर जो है इस लाइनिंग के ऊपर ही रहेगा, तो जो कि है कि फिनिशिंग भी अच्छी आएगी। तो फ्रंट में इस तरह आने के बाद नेक के ऊपर एक स्टिच करेंगे। अब यहाँ पर हम लेस का यूज़ करेंगे, तो लेस को कुछ इस तरह लेफ़्ट साइड में सिर्फ नेक तक रखेंगे और राइट साइड में पूरा कॉर्नर तक रखेंगे। अब ऊपर की तरफ मैंने इसी तरह यूज़ किया, अब नीचे भी इसी तरह यहाँ पर यूज़ करेंगे ये लेस को। अब राइट साइड में पूरा कॉर्नर तक ये आएगा, वेस्ट लाइन तक। यहाँ पर मैंने फ्रंट पोर्शन रेडी कर लिया। अब बैक पोर्शन का भी लाइनिंग सेम मैंने कट कर लिया है। यहाँ पर एक सिंपल सा राउंड शेप का पैटर्न मैंने कट किया है और मेन फैब्रिक को जो है सीधा रखा, उसके ऊपर लाइनिंग को रखते हुए नेक के ऊपर मैंने पिनअप करते हुए यहाँ पर रेडी कर लिया। अब नेक पे स्टिच करने के बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लिया। अब लाइनिंग को अंदर की तरफ इस तरह मोड़ लेंगे। इसको जो अंदर की तरफ लाइनिंग को हमने ले लिया है तभी हमें फ्रंट पोर्शन के साथ शोल्डर्स अटैच करनी है। उसके बाद मेन फैब्रिक और लाइनिंग को इस तरह फैब्रिक ग्लू से पेस्ट करेंगे। इस तरह की फैब्रिक के लिए अगर आप ग्लू यूज़ करते हैं फैब्रिक ग्लू, तो ये बहुत ही अच्छा आइडिया है ताकि फैब्रिक कहीं पर भी जो है स्टिच करने का भी प्रॉब्लम नहीं होगा और इससे अच्छे से फैब्रिक चिपक जाता है। अब बचे हुए फैब्रिक को मैंने डबल फोल्ड कर लिया है। इसका जो पल्लू है उसको मैंने कट करके पहले अलग कर लिया था, ये देखिए। अब इस डबल फोल्डेड फैब्रिक को कॉर्नर से उठाते हुए दूसरे कॉर्नर पे हम इस तरह रखेंगे और फोर फोल्ड में ट्रायंगल शेप में इसको बिछाते हुए अम्ब्रेला शेप में हम नीचे का जो पोर्शन है उसको कट करेंगे।
मैंने यहाँ पर बैक साइड का जो पोर्शन अभी हमने स्टिच किया था तो उसी को यहाँ पर ले लिया है मेजरमेंट के लिए। आप यहाँ पर वेस्ट के अकॉर्डिंग अपना साइज़ जो भी होगा उसके अकॉर्डिंग मार्क करते हुए भी कर सकते हो या फिर इस तरह भी कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर मार्क कर लिया। अब इसको कट करूँगी। अब नीचे का जो लेंथ है उसको मैंने फ्लोर लेंथ में पहले कट कर लिया था, तब बाद में मैंने इसको डिसाइड किया कि थोड़ा सा हम इसको ऊपर रखेंगे, तो इसीलिए मैंने उसको 36 में कट किया था। अब मैं यहाँ पर 30 इंच में कट करूँगी। तो मैंने फिर से यहाँ पर मार्क कर लिया, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर इसी तरह टेप को गोलाई में मार्किंग करते हुए पूरा हमें यहाँ पर 30 इंच पे मैंने यहाँ पे मार्क कर लिया है। आपको भी इसी तरह जितना भी आपका लेंथ होगा उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर मार्क करेंगे। मैंने यहाँ पर पूरा जो है 46 इंच का लेंथ बनाया है, क्योंकि हमने ऊपर वाला पोर्शन 16 इंच का बनाया है तो मैंने इसको 30 इंच लिया है। एक इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन भी लिया था मैंने उसमें स्टिचिंग के लिए। तो ये देखिए ऊपर वाला पोर्शन जो है शोल्डर्स भी अटैच कर लिए हैं और सिंपल वाले स्लीव्स की भी कटिंग करते हुए मैंने अटैच कर लिया। स्लीव के ऊपर जो नेक पे मैंने लेस लगाई थी उसी को लगाया है और उसके ऊपर तीन लाइन में मैंने यहाँ पर गोटे की भी स्टिच कर लिया है। अब इसको एक के ऊपर एक उल्टा रखेंगे और स्लीव से होते हुए पूरा कमर तक हमें यहाँ पर फिटिंग की सिलाई लगानी है। जो भी मेजरमेंट्स हमने पहले यहाँ पर डाले थे उसी के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर स्टिच करके रेडी करूँगी। अब इसके नीचे जो हमने अभी अम्ब्रेला शेप में कट किया था उसी के अकॉर्डिंग मैंने लाइनिंग को भी कट कर लिया है। इसकी लेंथ जो है दो से तीन इंच मैंने कम लिया है। जितना भी लाइनिंग बचा हुआ था टोटल मैंने यहाँ पर लाइनिंग जो है थ्री मीटर लिया था। तो अपर पोर्शंस कट करने के बाद बचा हुआ लाइनिंग को मैंने अम्ब्रेला शेप में इस तरह कट कर लिया। अब साड़ी को सीधा रखेंगे और लाइनिंग को भी सीधा रखेंगे और डायरेक्ट इसको कमर के साइड में ये देखिए कुछ इस तरह स्टिच कर लेंगे। पूरा कॉर्नर से कॉर्नर तक पहले हमें यहाँ पर स्टिच करके इन दोनों को अटैच करनी है कुछ इस तरह। जब ये दोनों इस तरह अटैच हो जाएंगी तो अपर पोर्शंस के साथ इसको पहले अटैच करेंगे।
ऐसे हमें यहाँ पर एक को, इन दोनों को अटैच करके रेडी करनी है। जैसे ही ये दोनों अटैच हो जाएंगी वेस्ट लाइन में, तो साइड में ये देखिए ये पूरा अटैच कर लिया है मैंने वेस्ट लाइन के पास। अब साइड से ये अभी भी ओपन है, तो पहले मैं यहाँ पर उन दोनों को जो है लाइनिंग और मेन फैब्रिक को कुछ इस तरह अटैच कर लूँगी। आप देख सकते हो यहाँ पर कॉर्नर में थोड़ा सा फैब्रिक ऊपर नीचे लग रहा है। पहले मैं इन दोनों को अटैच करूँगी। पहले चारों फैब्रिक को चार से पाँच इंच तक अटैच करेंगे, बाद में लाइनिंग को अलग से और मेन फैब्रिक को अलग से कट करेंगे। फिर से मैं लेंथ चेक करूँगी, कहीं ऊपर ज़्यादा कम नीचे ना हो जाए, तो वो अगर है तो फैब्रिक नीचे से मैं इक्वल करके इसको डबल फोल्ड करते हुए सेम जैसे मैंने लेस स्लीव पे लगाई है उसी तरह बॉर्डर पे भी नीचे की तरफ अम्ब्रेला शेप में भी इसी तरह मैं लेसेस को अटैच करके इसको रेडी करूँगी।
तो फ्रेंड्स ये रहा इसका फाइनल लुक। पूरा ड्रेस रेडी होने के बाद इसका कुछ इस तरह लुक आया है। ये ड्रेस आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना। ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें इस तरह की आगे की और भी वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ अगले वीडियो में एक और नया आइडिया के साथ। Thank you, bye bye.